हेलो फ्रेंड हमारा तेशा की देख रहे हैं समोसा और चाट का रेसिपी बनके तयार है हमने बना दिया इसको आज विकेंड था सटेले था मेरे हभी और बच्चे बोले कि आज समोसा चाट बनाओ और लोग को बहुत पसंद है उमिद हमारा रेसिपी आप लोगों को भी पसं आए तो सस्क्राइब जरूर किया करिए और वह इससे अच्छा अच्छा रेसिपी और ले करके आप लोग के समने आऊंगे थेंक यूँ हेलो फ्रेंड आप लोग कैसे हो मैं अच्छी हूँ आप लोग भी अच्छे होंगे तो संजू बोबी कीचन ब्लोग में आप लोगों का स्वागत है आज मैं बनाने जा रही हूँ समोसा चाट और समोसा चाट बनाने की रेसिपी भी बताऊंगी और कैसे बनाती हूँ वह आप लोग को दिखाऊंगी, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, मटर को हमने रात में भींगो दिये थे, ये चाट बनाने के लिए अब तैयार हो चुका है, देखिए समूशा के लिए मैं आलू उबाल ली हूँ, और मटर को उबालने के लिए मैं कुकर में चरहा दी हूँ, और ये देखिए फ्रेज, ये समूशा का मसाला है, इससे बहुत ही स्पेसल समूशा बनता है, इसमें मैं सरसो, लहसन, अगरक और हरी मिर्च का पेस्ट बनाई हूँ, और मैं ये देखिए, समूशा का डो तयार कर ली हूँ, इसमें मैदा है, थोरी सी नमक और दो-तिन पी आप लोग को मताती हूँ, देखिए फिरें, मैं दिखाई थी न, कि आलू उबाल ली हूँ, आलू उबालने के बाद मैं ये समूशा का मसाला तयार कर ली हूँ, अब मैं इसमें थोरा सा मतर भी डाली हूँ, और हमारा समूशा का मसाला तयार है, अब मैं समूशा भर कर करके आप लोगों को दिखाती हूं देखिए फिरेंड चाट की लिए हमारा कराही गरम हो चुका है मैं चाट बना करके आप लोग को दिखाती हूं समोसा का मेटरियल तो तयार है अब मैं चाट की तयारी करती हूं मतर मैंने वाल लिये हैं अब कराही गरम हो चुका है, इसमें मैं दो टेबल स्पून सर्सों का तेल डाली हूँ, तेल गरम हो चुका है, अब मैं थोड़ी सी जीरा डाली हूँ, जीरा डालने के बाल मैं मिर्ची जो कट करके रखी थी और मिर्ची दो मिर्ची, इसके बाल प्याज, प्याज को हल्का फ में आपको दिखा रही हूँ एक हल्दी एक चमच एक चमच लाल विर्ची पोडर और स्वा दनुका नमक फ्रेंज देखिए मसाला हमारा चाटका तयार हो चुका लगवाज भूल चुका है अब इसमें थोड़ा सा इंगली दुणाई सी में वह इंगली का पानी डालो भूली खटाई दे लिए इंगली पानी में दे दी अब थोड़ा सा भूला हुआ जीरा पोडर डालो गए देखिए जैसा कि आप देख रहे हैं हमारा मसाला प्राइं हो चुका है इज इतने मिक्स हो चुका है अब जो मैं मटर वाल करके रखी हूं वो इसमें मिक्स कर दूँगे देखिए फ्रेंड चाट हमारा लगवग तैयार हो चुका है अब दो तीन मिनट तक इसको मैं पकाऊंगी फिर धनिया पत्ता इसमें काटके डाल दूँगे देखिए फ्रेंड हमारा चाट जो है वो बनके तैयार हो गया जैसा कि आप देख रहे हैं अब इसके उपर से धनिया पत्ता मैं डाल दूँगे देखिए फ्रेंड हमारा चाट तैयार हो गया है अब मैं समोसा बताती हूँ कैसे बनाते हूँ समोसा के लिए मैंने लोही काट लिया जैसा कि आप देख रहे हैं और मैं यह समोसा बना करके आपको दिखाऊंगी यह देखिए ऐसे समोसा का जो है ऐसे बेलना है समोसे को लंबा सेप देना है और इसको बीच से कट कर देना है देखिए फ्रेंड आपको मैं एक समोसा बना कर करने के बाद ऐसे तीक बनाना है उसके बीच से दोभाग कट करके कट कर देना । हम इसमें जो मसाला बनाकरके रखे थे आलू का वह फिल कर देंगे ठीर करने के बाद पानी लगा करके इसको चिपकाना है, बीना पानी का चिपकाएंगे तो वो तेल में डालते ही समोसा पिखर जाएगा, इसलिए दोस्तों देखिए ऐसे समोसा बनाना है, देखिए हमारा समोसा बनके तयार है, फ्रेंट देखिए हमारा सारा समोसा बनके तया आप लोग को अधर करने के लिए लग रहा है ने अधर में आप लोग को इस प्रइब करके दिखाती हूं आप देखें आप हमारा समॉसा सारा फ्राइब हो चुका है अब मैं आपको सर्फ करके दिखाती हूं प्रेंट देखिए जैसा कि आप लोग देख रहे हैं हमारा समोसा चाट रेशिपी बनके तयार है और मैंने सर्व भी कर दिया है आप लोग देख वीजिए कितना बरहा बना है जितना अच्छा ये देखने में है उससे भी ज़्यादा टेश्टी ये खाने में है आप लोग हम समोसा चाट रेशिपी आप लोगों को पिलीज अच्छा लगे तो लाइक और सस्क्राइब करना नहीं भूलिएगा तब तक के लिए बाई बाई टेक केर फ्रेंड मीलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट रेशिपी के साथ